नमस्कार, आइए आज हम sarvnaam के विषय में जानते हैं। इसके अंतर्गत हम जान पाएँगे कि sarvnaam की परिभाषा क्या है, इसके कितने भेद होते हैं तथा वाक्य में sarvnaam शब्दों का प्रयोग किस प्रकार किया जाता है। sarvnaam की परिभाषा। जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर किया जाता है उन्हें sarvnaam कहते हैं। जैसा कि sarvnaam के नाम से ही स्पष्ट है, sarvnaam दो शब्दों के मेल से बना है, सर्व जमा नाम अर्थात सबका नाम। उदाहरण, मैं, तू, आप, स्वयं, यह, वह, जो, कोई, कुछ, कौन, क्या इत्यादि। ये सभी शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं, इसलिए इन्हें sarvnaam कहा जाता है। अब हम एक उदाहरण के माध्यम से sarvnaam को समझने का प्रयास करते हैं। राघव ने कहा कि राघव कल विद्यालय नहीं आएगा क्योंकि राघव को कल शिमला जाना है और राघव को राघव की नानी जी से मिलना है। उपरोक्त पंक्तियों में राघव संज्ञा शब्द है और बार-बार पुनरावृत्ति के कारण भाषा सटीक नहीं लग रही है और बोलने के प्रवाह में भी रुकावट आ रही है। इन्हीं पंक्तियों में sarvnaam का प्रयोग करके हम इस प्रकार से लिख या बोल सकते हैं। राघव ने कहा कि कल वह विद्यालय नहीं आएगा क्योंकि उसे कल शिमला जाना है और उसे अपनी नानी जी से मिलना है। इन पंक्तियों में राघव शब्द की पुनरावृत्ति से बचने के लिए उसे, अपनी, उसकी शब्दों का प्रयोग किया है। ये शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। सर्वनाम के भेद। सर्वनाम के छह भेद होते हैं। नंबर एक, पुरुषवाचक सर्वनाम। नंबर दो, निश्चयवाचक सर्वनाम। नंबर तीन, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। नंबर चार, संबंधवाचक सर्वनाम। नंबर पाँच, प्रश्नवाचक सर्वनाम। नंबर छः, निजवाचक सर्वनाम। आइए अब हम सर्वनाम के भेदों की विस्तार से चर्चा करते हैं। सबसे पहले करते हैं पुरुषवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम का प्रयोग वक्ता अपने लिए एवं किसी अन्य के लिए करता है, वह पुरुषवाचक सर्वनाम होता है। इसके तीन भेद होते हैं। नंबर एक, उत्तम पुरुष, मैं, हम। मध्यम पुरुष, तू, तुम, आप। अन्य पुरुष, वह, उसे, उन्हें। अब हम वाक्यों के माध्यम से भी इन्हें स्पष्ट करते हैं। मैं मैं पौष्टिक आहार का सेवन करता हूँ। हम पौष्टिक आहार का सेवन करते हैं। यह उत्तम पुरुष के उदाहरण हैं। मध्यम पुरुष, तू, तुम, आप। तुम्हें पौष्टिक आहार का सेवन करना चाहिए। आपको पौष्टिक आहार का सेवन करना चाहिए। अन्य पुरुष, वह, उसे। वह पौष्टिक आहार लेता है, उसे पौष्टिक आहार लेना चाहिए। निश्चयवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम से किसी वस्तु या व्यक्ति के विषय में ठीक और निश्चित ज्ञान हो, वह निश्चयवाचक सर्वनाम होता है। उदाहरण, यह एक किताब है, यह रोहित का घर है। यहाँ पर यह शब्द से निश्चितता का बोध होता है कि यह रोहित का घर है और यह एक पुस्तक ही है। आगे है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। वह सर्वनाम जो किसी निश्चित वस्तु या व्यक्ति का बोध नहीं कराए, वह अनिश्चयवाचक सर्वनाम होता है। उदाहरण, कुछ काम करो, दूध में कुछ गिर गया है।
अपनी कक्षा से किन्हीं पाँच बच्चों को बुलाइए। यहाँ पर कुछ और किन्हीं शब्द से अनिश्चितता का बोध होता है, इसलिए इन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। संबंधवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम से एक शब्द या वाक्य का दूसरे शब्द या वाक्य से संबंध जाना जाता है, वह संबंधवाचक सर्वनाम होता है। उदाहरण, जो जागत है सो पावत है, जो सोवत है सो खोवत है। यहाँ पर जो और सो संबंधवाचक सर्वनाम का कार्य कर रहे हैं, जो सोवत और खोवत को जोड़ रहे हैं। प्रश्नवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम का प्रयोग प्रश्न करने के लिए, सवाल पूछने के लिए किया जाता है, वह प्रश्नवाचक सर्वनाम होता है। उदाहरण, आपने क्या खाया है? आपको किससे बात करनी है? आज फिर कौन आया था? तुम विदेश से क्या लाए हो? यहाँ पर कौन, क्या, किससे शब्द प्रश्न पूछने का कार्य कर रहे हैं, इसलिए इन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहा जाता है। निजवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम का प्रयोग कर्ता कारक स्वयं के लिए अर्थात अपने लिए करता है, वह निजवाचक सर्वनाम होता है। उदाहरण, मैं अपने आप चला जाऊंगा, मैं स्वयं कार्य कर लूँगा, तुम खुद चले जाओ। यहाँ पर अपने आप, खुद, स्वयं शब्द निजता का बोध कराते हैं, इसलिए इन्हें निजवाचक सर्वनाम कहा जाता है। धन्यवाद।